हमारे आज के चैप्टर का नाम है poets and pancakes, जिसे लिखा है अशोका मित्रन जी ने। ये एक तमिल राइटर है और ये पहले जेमिनाई स्टूडियो में काम करते थे और उन्होंने अपनी सारी मेमोरीज को एक बुक में लिखा था, जिसका नाम था my years with boss at Gemini Studios. Gemini Studios Chennai में लोकेटेड है, जिसे फर्स्ट टाइम 1940 में इस्टेब्लिश किया गया था। जेमिनाई स्टूडियो उस समय का एक बहुत ही बड़ा और फेमस स्टूडियो था, जिसके फाउंडर थे एस एस वासन। और इस चैप्टर में अशोका मित्रन जी ने जेमिनाई स्टूडियो के उन दिनों को अपनी मेमोरीज के फॉर्म में लिखा है। जेमिनाई स्टूडियो में अशोका मित्रन जी का जो काम था वो था न्यूज़पेपर कटिंग का। वो न्यूज़पेपर के इम्पॉर्टेंट सेक्शंस को कट करके फाइल्स में सेव करके रखते थे। हालांकि उनका काम बहुत ही छोटा और बेतुका लगता था, लेकिन सिर्फ वो ही जेमिनाई स्टूडियो में एक ऐसे व्यक्ति थे जिनके पास बहुत सारी इन्फॉर्मेशन रहती थी, क्योंकि वो न्यूज़पेपर कटिंग करते समय न्यूज़पेपर को पढ़ते भी थे। तो इस चैप्टर में हम जिस पैन केक की बात कर रहे हैं वो कोई खाने वाली पैन केक नहीं है, बल्कि वो एक मेकअप ब्रांड का नाम है जो कि मेकअप मटेरियल्स बनाती थी। ये ब्रांड 1940s के टाइम पे बहुत ही फेमस ब्रांड था और जेमिनाई स्टूडियो में भी इसके मेकअप मटेरियल्स ट्रक भर भर कर आते थे। इस मेकअप ब्रांड का इस्तेमाल उस समय के बहुत सारे एक्टर्स और एक्ट्रेसेस करते थे, जैसे कि ग्रेटा गार्बो, मिस गौहर और वैजयंती माला। लेकिन शायद रति अग्निहोत्री ने इसके बारे में नहीं सुना होगा। जेमिनाई स्टूडियो का जो मेकअप डिपार्टमेंट था वो माना जाता था कि वो रॉबर्ट क्लाइव के स्टेबल, यानी कि जहाँ उसके घोड़े रहते थे, उसके ऊपर वाले फ्लोर पर बना हुआ था। उस शहर में रॉबर्ट क्लाइव के और दर्जनों प्रॉपर्टीज़ थी। रॉबर्ट क्लाइव का जीवन बहुत ही कम था और उससे भी कम समय के लिए वो मद्रास में रुके थे, लेकिन इतने ही समय में उन्होंने कई सारी प्रॉपर्टीज़ खरीद कर रख ली थी। रॉबर्ट क्लाइव कहीं एक जगह पर नहीं रुकते थे, वो अपना घर बदलते रहते थे। उन्होंने कई सारी बैटल्स भी लड़ी हैं इंडिया के रिमोट कॉर्नर्स में जाकर, ऐसी जगहें जहां लोग जा भी नहीं सकते। और उन्होंने मद्रास के सेंट जॉर्ज के किले के सेंट मेरी चर्च में एक मेडन से शादी की। जेमिनाई स्टूडियो का मेकअप रूम एक हेयर कटिंग सलून की तरह दिखता था, जिसमें लगभग आधे दर्जन बड़े मिरर्स थे और लगभग हर एंगल्स पर लाइट्स लगी थी और वो सारे लाइट्स इनकैंडेसेंट लाइट्स थे। तो आप समझ सकते हैं उन्हें कितनी गर्मी लगती होगी मेकअप रूम में उन लाइट्स की वजह से। जेमिनाई स्टूडियोज़ के पहले हेड एक बंगाली थे, लेकिन धीरे धीरे वो इतने फेमस और इतने बड़े आदमी बन गए कि उनके लिए जेमिनाई स्टूडियो छोटा पड़ गया और उन्होंने उसे छोड़ दिया। उनके बाद जो नेक्स्ट हेड बने थे वो एक मराठी थे और उन्हें बहुत सारे लोग असिस्ट और हेल्प करते थे, जैसे कि धारवाड़ कंडिका जो कि एक आंध्रन थे, एक मद्रासी इंडियन क्रिश्चियन, एक एंग्लो बर्मीज और वहाँ के कुछ लोकल तमिल्स भी। इससे पता चलता है कि जेमिनाई स्टूडियोज़ में उस वक्त भी कितना ज़्यादा नेशनल इंटीग्रेशन था, जबकि उस वक्त दूरदर्शन और ऑल इंडिया रेडियो ने नेशनल इंटीग्रेशन से रिलेटेड कोई प्रोग्राम भी नहीं दिखाया था। और ये जो नेशनली इंटीग्रेटेड मेकअप मैन का गैंग था, ये किसी भी अच्छे दिखने वाले इंसान को लाल या पर्पल कलर का खतरनाक मॉन्स्टर बना सकते थे। उन पैन केक के मेकअप मटेरियल्स के हेल्प से और कुछ लोशंस और पोशंस जो कि लोकली मिल जाते थे। उन दिनों इंडोर शूटिंग हुआ करती थी और मूवी का सिर्फ पाँच परसेंट हिस्सा ही बाहर शूट होता था। और इसीलिए इंडोर लाइटिंग के हिसाब से वो मेकअप ज़रूरी था ताकि मूवी प्रेजेंटेबल बनाई जा सके। यानी कि उन्हें मेकअप के थ्रू अगली बनाया जाता था ताकि वो मूवी में अच्छे दिख सके। जेमिनाई स्टूडियो के मेकअप डिपार्टमेंट में बहुत ही स्ट्रिक्ट हायरार्की फॉलो होती थी, यानी कि अलग अलग पोस्ट्स के पास अलग अलग अथॉरिटी और पावर्स होती थी। मतलब जो चीफ मेकअप मैन था वो चीफ एक्टर्स या एक्ट्रेसेस या मेन एक्टर एक्ट्रेसेस को अगली बनाता था और सीनियर असिस्टेंट साइड हीरो और हीरोइन को मेकअप करते थे और जूनियर असिस्टेंट मेन कॉमेडियन को, और जो क्राउड था उनको ऑफिस बॉय मेकअप करता था। फिर ऑथर उस ऑफिस बॉय के बारे में बताते हैं कि जेमिनाई स्टूडियोज़ के मेकअप डिपार्टमेंट के पास अपना एक ऑफिस बॉय भी था, जिसे वो तब देखते थे जब शूटिंग होती थी। वो ऑफिस बॉय सारे मेकअप मटेरियल को एक बड़े से बाल्टी में मिक्स करता था और उन्हें क्राउड प्लेयर्स के फेस पर ऐसे लगा देता था जैसे कि वो पेंट कर रहा है, यानी कि वो उनके फेस पर उसे पोत देता था ताकि उनके चेहरे पर पोर्स और दाग धब्बे ना दिखे। और वो जो ऑफिस बॉय था वो असल में कोई बॉय नहीं था, वो एक चालीस साल का आदमी था। और वो जेमिनाई स्टूडियोज़ में बहुत साल पहले इस होप में आया था कि वो एक स्टार एक्टर बन जाएगा या टॉप स्क्रीन राइटर या डायरेक्टर या लिरिक्स राइटर बन जाएगा। और उसके अंदर थोड़ी सी Poets वाली खूबियाँ भी थी। उस समय वो लोग क्यूब शेप्स की छोटी सी ऑफिसेस में काम करते थे, जिसके दो साइड्स में फ्रेंच विंडोज़ लगे थे और उन फ्रेंच विंडोज़ से लोग आसानी से हमारे ऑथर को काम करते हुए देख लेते थे। जब ऑफिस के बाकी सारे लोग हमारे ऑथर को सिर्फ न्यूज़पेपर की क्लिपिंग को फाड़ते डेस्क पर देखते थे तो उन्हें लगता था कि वो कुछ काम नहीं करते हैं और उनके खुद के बॉस को भी यही लगता था। और कुछ लोगों को लगता था कि उन्हें इन सब के अलावा कोई ढंग का काम दे देना चाहिए, तो वो बिना परमिशन के उनकी ऑफिस में घुसते थे और उन्हें सुना कर चले जाते थे। एक दिन ऐसे ही ऑफिस बॉय ऑथर की केबिन में आता है और उसने ये डिसाइड कर लिया था कि वो ऑथर की आंखें खोलेगा कि कैसे यहाँ पर यानी कि जेमिनाई स्टूडियोज़ में ग्रेट लिटरेरी टैलेंट को वेस्ट किया जाता है। और तब ऑथर मन में ये प्रे कर रहे होते हैं कि जल्दी से क्राउड शूटिंग शुरू हो और ये ऑफिस बॉय यहाँ से भागे, क्योंकि और कुछ भी उन्हें इसके बकबक से नहीं बचा सकता था। ये जो ऑफिस बॉय था इसका गुस्सा सिर्फ एक ही इंसान के लिए था, जो था कोथा मंगलम सुब्बू। सुब्बू जो था वो नंबर टू था जेमिनाई स्टूडियोज़ में, यानी कि बॉस के जस्ट बाद सेकंड पोजीशन पर वही था। जब सुब्बू पहली बार जेमिनाई स्टूडियोज़ में आया था तो उसकी कंडीशन ऑफिस बॉय से भी ख़राब थी। उसने तो अपनी करियर की बिगिनिंग में ही बहुत डिफ़िकल्ट टाइम्स देखा था।
जिस टाइम वो आया था उस वक्त कोई प्रॉपर स्टूडियो या फिल्म प्रोड्यूसिंग कंपनी एग्जिस्ट भी नहीं करती थी। और एजुकेशन के मामले में भी सुबू जो था वो ऑफिस बॉय से कम पढ़ा लिखा था। सुबू एक ब्राह्मण था और इसलिए शायद उसकी कई पावरफुल लोगों से दोस्ती भी थी। सुबू की एक खासियत थी कि वो फ्लॉप मूवीज़ देने के बाद भी नॉर्मल और चीयरफुल रहता था और उसके चेहरे पर स्माइल रहती थी। वो खुद से अपना काम नहीं कर पाता था, लेकिन अगर कोई और उसे काम देता था तो वो उसे बहुत अच्छे से करता था। सुबू अपने बॉस के लिए बहुत ही ज़्यादा लॉयल था और उसकी क्रिएटिविटी जेमिनी स्टूडियो और उनके बॉस के लिए बहुत एडवांटेजियस थी। ऑथर कहते हैं कि सुबू स्पेशली टेलर मेड थे फिल्म्स के लिए, यानी कि वो स्पेशली फिल्म्स के लिए ही बने थे। सुबू खुद से कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं करते थे, लेकिन अगर कोई उन्हें कमांड दे तो वो बहुत क्रिएटिव हो जाते थे और बहुत सारे आइडियाज़ देने लगते थे। एक बार एक प्रोड्यूसर आता है और वो सुबू को बोलता है कि उनके पास एक सीन है, लेकिन उन्हें ये नहीं पता कि उसे कैसे परफॉर्म करना है। उस सीन में एक रैट होती है जो एक शेरनी से लड़ती है पानी के अंदर और उस शेरनी को वो पानी के अंदर हरा कर मार देती है। लेकिन जब वो रैट शेरनी को मार के बाहर निकलती है तब वो देखती है शेरनी के बच्चों को, जिसे देख कर उसे उन पर बहुत दया आ जाती है और वो उनकी केयर करने लगती है। प्रोड्यूसर सुबू से कहता है कि उन्हें ये सीन दिखाना है, लेकिन कैसे दिखाना है उन्हें नहीं समझ आ रहा। तब सुब्बू प्रोड्यूसर के सामने चार तरीके लाता है जिनसे वो बताता है कि कैसे रैट उन शेरनी के बच्चों पर दया दिखाएगी। पर प्रोड्यूसर कहते हैं कि गुड, पर मैं अभी भी श्योर नहीं हूँ कि ये इफ़ेक्टिव होगा कि नहीं। तब फिर सुब्बू एक मिनट के अंदर चौदह और नए तरीके बताता है कि वो कैसे इस सीन को दिखा सकते हैं। सुब्बू जैसे इंसान की वजह से फिल्म मेकिंग एक बहुत ही ईजी टास्क बन जाता था। ऑथर कहते हैं कि जेमिनी स्टूडियो का वो गोल्डन पीरियड था जब सुबू जेमिनी स्टूडियोज़ में डायरेक्शंस देता था। सुबू बहुत अच्छा पोएट भी था और वो बहुत ही कॉम्प्लेक्स पोएम्स भी लिख सकता था, लेकिन वो चूज़ करता था कि वो सिंपल पोएम्स ही लिखेगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसकी पोएम्स को समझ पाए और पढ़ पाए। सुबू फिल्म इंडस्ट्री में बहुत ही ज़्यादा फेमस थे और उनके लिटरेरी वर्क्स और पोएम्स उनके फिल्म इंडस्ट्री के अचीवमेंट्स के सामने छोटे पड़ जाते थे। सुबू ने एक नॉवल भी लिखा था जिसका नाम था थेलाना मोहनम्बल, जिसमें बहुत सारे कॉम्प्लेक्स कैरेक्टर्स थे। उन्होंने कई सारी स्टोरीज और पोएम्स भी लिखे थे और उन्हें डिक्टेट किया था। उन्होंने ट्वेंटियथ सेंचुरी के देवदासिस को भी रिक्रिएट किया था और वो बहुत ही सक्सेसफुल रहा था। सुबू बहुत अच्छी एक्टिंग भी करते थे, लेकिन वो कभी मेन रोल नहीं करते थे, वो हमेशा साइड रोल ही परफॉर्म करते थे। लेकिन उनका साइड रोल देख के ऐसा लगता था जैसे कि जो मेन एक्टर परफॉर्मेंस दे रहा है उससे भी अच्छी एक्टिंग तो वही कर रहे हैं। सुबू बहुत ही अच्छे इंसान थे और जो भी इंसान उनके घर में आता था वो उसे बहुत अच्छे से खिलाते थे और ट्रीट करते थे और वो बहुत सारे लोग को अपने घर में रहने भी देते थे, मतलब कि जो भी उनके घर आता था वो उसकी हेल्प करते थे।
और ये सब सुबू के नेचर से काफ़ी अलग था कि वो लोगों को खाना खिलाते और उनकी मदद भी करते हैं। लेकिन इस तरह के काइंड हार्टेड और चैरिटेबल इंसान के भी कई सारे दुश्मन थे। और आखिर सुबू के इतने सारे दुश्मन क्यों थे? क्या इसलिए क्योंकि वो बॉस के काफ़ी क्लोज रहता था, या फिर बॉस की तारीफ़ करता था, या फिर इसीलिए कि वो दूसरों के बारे में अच्छी बातें करता था? और इन सब में उनका सबसे बड़ा दुश्मन ऑफिस बॉय ही था, जो सुबू के बारे में बहुत बुरा भला बोलता था और उनके बारे में बहुत ख़राब बातें सोचता था। सुबू हमेशा बॉस के साथ दिखते थे अटेंडेंस रोल्स में, बट उनका एक्चुअल काम स्टोरी डिपार्टमेंट में था और स्टोरी डिपार्टमेंट में एक लॉयर और बहुत सारे राइटर्स और Poets भी थे। वैसे तो लॉयर का काम एक लीगल एडवाइज़र का होता है, लेकिन वो जो जेमिनाई स्टूडियो का लॉयर था वो उल्टा काम करता था। होता ये है कि एक बार जेमिनाई स्टूडियोज़ में एक बहुत ही टैलेंटेड एक्ट्रेस सेट पर अचानक भड़क जाती है और बहुत चिल्लाने लगती है और तभी वो लॉयर चुपके से जाकर रिकॉर्डिंग ऑन कर देता है। और जब वो एक्ट्रेस का गुस्सा थोड़ा सा शांत होता है और वो सांस लेने के लिए रुकती है, तब वो लॉयर उनसे कहता है, ज़रा एक मिनट इसे सुनिएगा। और वो उस रिकॉर्डिंग को उस एक्ट्रेस को सुनाने लगता है। और जब एक्ट्रेस उस रिकॉर्डिंग को सुनती है और वो अपने उस बिहेवियर और आवाज़ को सुनती है तो वो बहुत ही ज़्यादा शॉक्ड हो जाती है और क्वाइट डम फील करती है उस समय वो अपने आप को। और उस बात का उन्हें इतना बड़ा शौक लगता है कि वो उससे कभी बाहर नहीं आ पाती है और उनका एक्टिंग करियर उसी टाइम पर ख़त्म हो जाता है। और इस तरह लीगल एडवाइज़र के चलते, जिसका कि मेन काम स्टोरी डिपार्टमेंट में था, उसके चलते एक टैलेंटेड एक्ट्रेस का कैरियर ख़त्म हो जाता है। ऐसे तो उस डिपार्टमेंट में सभी खादी धोती और ओवरसाइज्ड वाइट खादी शर्ट ये सब पहनते थे, लेकिन वो लीगल एडवाइज़र वो हमेशा शर्ट पैंट और टाई और कभी-कभी कोट भी पहन लेता था। वो लॉयर उस डिपार्टमेंट में बहुत ही अकेला और हेल्पलेस लगता था। मतलब कि बहुत सारे Poets और स्टोरी राइटर्स के बीच में आखिर एक लॉयर का काम ही क्या था। वो एक न्यूट्रल मैन की तरह था गांधी टीस और खादी टीस के बीच में, क्रिएटिव ड्रीमर्स के बीच में एक कोल्ड हार्टेड इंसान। क्योंकि वो लॉयर बॉस के काफ़ी क्लोज था, इसीलिए उसे भी एक बार मौका मिलता है फिल्म प्रोड्यूस करने का, लेकिन उसकी प्रोड्यूस की गई फिल्म बिल्कुल ही फ्लॉप हो जाती है। फिर एक दिन जेमिनाई स्टूडियो के बॉस स्टोरी डिपार्टमेंट को बंद कर देते हैं। और शायद ये ह्यूमन हिस्ट्री में पहली बार हुआ होता है जब एक लॉयर की जॉब चली जाती है, जब Poets और राइटर्स को घर जाने बोला जाता है। जो जेमिनाई स्टूडियो था वो एक बहुत ही फेवरेट प्लेस हुआ करता था Poets का, जैसे कि एस डी एस योगियार, संगु सुब्रमण्यम, कृष्णा शास्त्री, हरीन्द्रनाथ चट्टोपाध्याय और, और भी कई सारे Poets हैं जो जेमिनाई स्टूडियो आया करते थे। और वो इसलिए इतना फेमस था क्योंकि वहाँ का जो मेस था वो बहुत ही ज़्यादा एक्सीलेंट था और वहाँ की कॉफ़ी तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी थी। सिर्फ ऑफिस बॉय और कुछ क्लर्क्स को छोड़कर वहाँ पर जितने भी लोग थे सभी बहुत अच्छे थे, लीजर में रहते थे, अपनी लाइफ को एंजॉय करते थे और बहुत ही ओपन माइंड के लोग थे।
और वो जेमिनी स्टूडियो का एनवायरनमेंट भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा था। जेमिनी स्टूडियो के ज़्यादातर लोग जो थे वो खादी पहनते थे और गांधी जी को वर्शिप करते थे और वो गांधी जी के दिखाए रास्ते पर ही चलते थे।
और
साथ ही साथ वो लोग कम्युनिज्म को डिसलाइक भी करते थे, यानी कि वो कम्युनिज्म के अगेंस्ट थे। जेमिनी स्टूडियो के जो लोग थे वो ये मानते थे कि जो कम्युनिस्ट्स होते हैं उनका कोई धर्म नहीं होता है और वो मोरल्स को भी नहीं मानते हैं। वो इवन अपनी फैमिली के लिए भी नहीं होते हैं, वो ना अपनी माँ के होते हैं, ना अपने पिता के होते हैं, ना ना ही अपने भाई बहनों के होते हैं। ये लोग बस वॉयलेंस और अनरेस्ट फैलाते हैं और इन्हें किसी से प्यार नहीं होता, चाहे वो इनके पेरेंट्स हो या इनके बच्चे। और यही सारे थॉट्स पूरे साउथ इंडिया में उस टाइम फैले हुए थे। और फिर हमें ऑथर बताते हैं कि मद्रास में 1952 में जब Frank Buchman's moral rearmament army आती है तो उसमें करीब 200 लोग होते हैं और जेमिनी स्टूडियो उनको बहुत अच्छे से वेलकम करता है। कुछ लोगों का मानना था कि वो इंटरनेशनल सर्कस ग्रुप था, लेकिन वो लोग ना तो ट्रिपीज में अच्छे थे और ना ही उन लोगों की रिलेशन एनिमल के साथ कुछ अच्छी थी। उनकी दोस्ती एनिमल्स के साथ सिर्फ डिनर टेबल पर ही होती थी, यानी कि जब वो नॉनवेज खाते थे। लेकिन उनके दो बहुत ही ज़्यादा फेमस प्लेस थे, एक था जोथम वैली और एक था द फॉरगॉटन फैक्टर। उन्होंने इन दोनों प्लेस को मद्रास के कई जगहों पर परफॉर्म किया था। जेमिनी स्टूडियो में करीब 600 लोग हैं और उन्होंने इन प्लेस को कई बार देखा है। और ये प्लेस कोई बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं थे, ये सिंपल ही थे और होमलीज थे, लेकिन इनके जो सेट्स होते थे और कॉस्ट्यूम्स होती थी वो फर्स्ट रेट के होते थे, यानी कि ये कॉस्ट्यूम्स और सेट्स बहुत ही ज़्यादा अच्छे होते थे। और जो मद्रास और तमिल ड्रामा के कम्युनिटीज़ थे वो बहुत ही ज़्यादा इम्प्रेस हो गए थे इनके प्लेस को देखकर। और अगले कई सालों तक मद्रास और तमिल इंडस्ट्रीज़ में इन्होंने उनके कई प्लेस के कुछ पार्ट्स को कॉपी भी किया था। जैसे कि चौथम वैली का एक सीन था जिसमें एक वाइट बैकग्राउंड और कर्टन और फ्लूट की मदद से सनराइज़ और सनसेट को दिखाया जाता था और वो सीन बहुत ही ज़्यादा इम्प्रेसिव और सुंदर लगता था। और ये सब होने के बहुत सालों बाद हमारे ऑथर को ये पता चलता है कि जो मोरल री आर्मामेंट आर्मी के लोग थे वो लोग एक्चुअली में एक काउंटर मूवमेंट चला रहे थे, वो भी इंटरनेशनल कम्युनिज्म के अगेंस्ट। और हो सकता है शायद इसीलिए जेमिनी स्टूडियो के बॉस मिस्टर वासन ने इनके साथ हाथ मिलाया होगा और इसीलिए जेमिनी स्टूडियो के स्टाफ्स ने उन्हें इतने अच्छे से वेलकम और होस्ट किया था। फिर ऑथर बताते हैं कि कुछ टाइम बाद, यानी कि कुछ मंथ्स बाद, फिर से एक बहुत ही इम्पोर्टेंट इंसान जेमिनी स्टूडियो आने वाला होता है। उन्हें बस इतना ही पता रहता है कि वो इंग्लैंड के कोई बहुत बड़े पोएट हैं और जेमिनी स्टूडियो के जो नॉर्मल स्टाफ थे उन्होंने इंग्लैंड के सिर्फ वर्ड्सवर्थ और टेनिसन का नाम सुना हुआ था। जो स्टाफ्स थोड़े ज़्यादा पढ़े लिखे थे उन्होंने कीट्स, शेली और बायरन का भी नाम सुना हुआ था। और एक या दो स्टाफ ऐसे भी हो सकते हैं जिन्होंने एलियट का नाम सुना हो। और वो सभी सोचने लगते हैं कि आखिर वो कौन पोएट है जो जेमिनाई स्टूडियो आने वाला है। कुछ लोग ये भी बोलते हैं कि वो कोई पोएट नहीं बल्कि कोई बड़ा एडिटर हो सकता है, क्योंकि मिस्टर वासन भी बहुत बड़े तमिल मैगजीन के एडिटर है और इसलिए मिस्टर वासन दूसरे एडिटर का वेलकम करना चाहते हो। फिर वो पोएट जेमिनाई स्टूडियोज़ आता है। वो आदमी एक बहुत ही टॉल इंग्लिशमैन था और बहुत ही ज़्यादा सीरियस भी लग रहा था। और फिर मिस्टर वासन उस पोएट के ऊपर एक बहुत ही लंबी स्पीच देते हैं, लेकिन उनकी स्पीच को सुनकर ऐसा लग रहा था कि वो भी उसे पर्सनली कुछ खास नहीं जानते हैं। वो अपने स्पीच में डेमोक्रेसी और फ्रीडम जैसे वर्ड्स को भी यूज़ करते हैं और उनके बाद अब वो पोएट अपनी स्पीच देना शुरू करता है। लेकिन उस पोएट का एसेंट ऐसा था, यानी कि बोलने का स्टाइल ऐसा था कि यहाँ बैठे किसी भी इंसान को कुछ समझ नहीं आ रहा था। और उनके स्पीच देने के बाद जितने भी लोग उन्हें सुन रहे थे वो बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज्ड दिख रहे थे और वो पोएट भी खुद बहुत कंफ्यूज्ड और अमेज्ड दिख रहा था ऐसे ऑडियंस का रिएक्शन देखकर। और फिर पोएट ये सोचते हैं कि इंग्लैंड से आया हुआ एक इंग्लिश पोएट आखिर एक तमिल इंडस्ट्री में आकर लोगों को क्या समझाना चाहता था। किसी को कुछ समझ में नहीं आया कि आखिर वो पोएट वहाँ पर किस पर्पज़ से आया था और ये एक मिस्ट्री बन के रह गई। और फिर ऑथर बताते हैं कि ये जो पोएम राइटिंग और स्टोरी राइटिंग्स होती है ये बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स और डिफ़िकल्ट काम होती है और इससे वही इंसान कर सकता है जिसके अंदर बहुत ही ज़्यादा पेशेंस हो। और जो जीनियस लोग होते हैं या ऐसा इंसान जिसके अंदर पेशेंस नहीं होता वो कभी भी स्टोरी राइटिंग जैसे काम तो कर ही नहीं सकता। और जो स्टोरी राइटिंग और नॉवेल्स होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा डेप्थ में और डिटेल में होते हैं और कोई भी ऐसा इंसान जिसके अंदर सब्र या पेशेंस नहीं है वो इस काम को नहीं कर सकता। फिर ऑथर हमें बताते हैं कि द हिंदू नाम के एक न्यूज़पेपर में कोई कॉन्टेस्ट के बारे में कुछ पब्लिश किया गया था। वो एक स्टोरी राइटिंग या पोएम राइटिंग कॉन्टेस्ट था जिसे कि ब्रिटिश पीरियोडिकल्स ने ऑर्गेनाइज करवाया था द इनकाउंटर के नाम से। और ऑथर भी सोचते हैं कि वो अपनी स्टोरी इसमें भेजे, लेकिन इससे पहले कि वो कुछ भेजे वो चाहते थे इसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन इकट्ठा कर ले। तो इसके लिए हमारे ऑथर ब्रिटिश काउंसिल लाइब्रेरी में जाते हैं और वो वहाँ पे द इनकाउंटर नाम के मैगज़ीन की कुछ कॉपीज़ को देखते हैं और जब वो उसके ऑथर का नाम पढ़ते हैं तो वो शॉक्ड और अमेज़ हो जाते हैं, क्योंकि जब वो मैगज़ीन के एडिटर का नाम पढ़ते हैं तो उन्हें पता चलता है कि वो इंसान और कोई नहीं बल्कि वही पोएट था जो कुछ साल पहले जेमिनाई स्टूडियोज़ में आया था और उनका नाम स्टीफन स्पेंडर था। और इसे देखकर हमारे ऑथर बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाते हैं। उन्हें ऐसा लगता है जैसे कि उन्होंने अपने खोए हुए भाई को खोज लिया हो और उन्हें क्वाइट नॉस्टैल्जिक फील होता है उस टाइम पर, जैसे कि वो अपने पुराने दोस्त के बारे में पढ़ रहे हैं। और वो खुशी-खुशी अपने स्टोरी को एक एनवेलप में डाल करके सील करके उस एड्रेस पर पोस्ट कर देते हैं।
और अब ऑथर बहुत सालों बाद की बात बताते हैं जब वो जेमिनाई स्टूडियोज़ को छोड़ चुके होते हैं। और अब उनके पास समय तो बहुत होता है लेकिन पैसे नहीं होते हैं ज़्यादा। लेकिन कभी भी कोई चीज़ अगर उन्हें सस्ते में मिलती है तो वो उसे तुरंत ले लेते हैं। ऐसे ही उन्हें एक दिन फुटपाथ पर एक बहुत ही महंगे और फेमस किताब के एक बहुत ही सस्ता एडिशन मिलता है, जो कि शायद कोई स्टूडेंट एडिशन था। वो सिर्फ पचास पैसे में एक मिल रहा था। ऑथर उस बुक को ख़रीद लेते हैं और उसका नाम होता है द गॉड दैट फेल्ड। उस किताब को छः अलग अलग राइटर्स ने लिखा था और उसमें उन्होंने अपनी जर्नी डिस्क्राइब करी थी कि कैसे उन्होंने कम्युनिज्म को कॉम्बैट किया था और अपोज किया था। और जब ऑथर उन सभी का नाम पढ़ते हैं तो वो एक बार फिर से अमेज्ड और शॉक्ड हो जाते हैं, क्योंकि उनमें से एक नाम था स्टीफन स्पेंडर, वही पोएट जो उस टाइम जेमिनाई स्टूडियो आया था। और अब हमारे ऑथर को थोड़ा थोड़ा क्लियर हो रहा था कि आखिर वो स्टीफन स्पेंडर जेमिनाई स्टूडियोज़ क्यों आए थे और जेमिनाई स्टूडियो के बॉस एस एस वासन ने उनका इतना अच्छा वेलकम क्यों किया था। उनके बॉस को शायद उनकी पोएट्री से कोई लेना देना नहीं था, उन्हें जिस चीज़ से लेना देना था वो थी द गॉड दैट फेल्ड, यानी कि वो कम्युनिज्म के जो अगेंस्ट उन्होंने जो लिखा था उसलिए उन्होंने उन्हें वेलकम किया था, क्योंकि एस एस वासन खुद भी कम्युनिज्म के अगेंस्ट थे और स्टीफन स्पेंडर भी कम्युनिज्म के अगेंस्ट थे और इसीलिए शायद उन्होंने उन्हें वेलकम किया था। और ये चैप्टर यहीं पर ख़त्म हो जाती है। इस चैप्टर में कोई स्टोरी तो नहीं है, इसमें बस अशोका मित्रन जी की वो मेमोरीज है जो उन्होंने माई ईयर्स विथ बॉस नाम के किताब में लिखी है। लेकिन ये एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है और मैंने इसे आपको बहुत ही डिटेल्ड वे में एनिमेशन के थ्रू समझाया है, तो इसे अपने बाकी के दोस्तों के साथ भी शेयर करना। And thank you so much for watching, bye bye.